अलो गाइस आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं ब्रैत ओएस की 1.0 ओफिशल एंडोई 10 रोम के बारे में जिसका फर्स्ट बिल्ड आया है और यहां पर रेड्मी नौट 4 के लिए है और इस में बताने वाला हूं क्या कुछ फीचर्स हमें अ 1 देखने को मिलते हैं सब्सक्राइब करें खलके जब भी मैं वीडो अप्लोड करूब आप सबको नोडिविक्याशन मिल जाया दो चलिए start करते हुए तो सबसे पहले चलते हम यहां पर देखने को मिल जाता है यहां पर देखने को मिल जाता जैसे कि आप देख सकते हो यहां पर बात करें तो यहां पर देखने को मिल जाता है बात करते हैं यहां पर एडवानस रिस्टार्ट हो हमें देखने को मिल जाता है पावर मेन्यू में एंडरीजेंड की बात करें तो काफी इचा बिल्कुल क्लियार स्मूध आपको मिलने वाला है यहां पर बात करते हैं इसके स्क्रीन रिकोर्डर की तो यहां पर देखने को मिल जाता है और काफी चे तरीके आप यहां पर 60fps इंटर्नल साउंड रिकोर्ड कर पाऊगे और रिकोर्डिंग स्टार्ट करने के बाद नौर्मली आपको हलका सा लेक देखने को मिलता है और बात करते हैं कालिंग की तो यहां पर क्लिंग जो हमारी ब बात करे तो gcam जो है आप यहां पर बिल्कुल ऐसे विस सबम시고 कर पाऊगे बीना किसी रोदूंक की और बात करते हैं प्लेस्टूर की तो प्लेस्टोर हमारा साठिफाइड है जैसे कि की जी पे तो हमारा बिल्कुल इसे दरीके से यहां पर काम कर रहा है और बात करते हैं फोन पे की तो फोन पे भी हमारा यहां पर बिल्कुल इसे दरीके से काम करें तो कुछ बैंकिंगे आप काम कर रहे हैं कुछ नहीं काम करते हैं जैसे कि यहां पर क्यों कि अगर मैं बाथ करूँ तो गया हम बात करो बात करएंगे यूज़ करके अगर बागी। करके सब आप करना ने भी तो सबसे पहले कर बात करूं तो कश्च वारे मैं बिलकुल इस बरीके के सी काम करना जैसे की आप यहां पर देख सकत हो मीद में काफे इंप्रूमेट आपको मिलती हैं अबीधि स्टेट कर मुल जाते हैं कि देखने को मिल सबूप्स पूप आइकंजasan नीचे आपको बैटरी स्टायल देखने को मिल जाता है जो कि कुछ इस तरीके से देखने को मिलने वाले बैटरी परसेंटेज मिल जाता है और नेक्स हम बात करते हैं यहाँ पे Quick Settings के अंदर आपको यहाँ पर Blur Behind Quick Settings मिल जाता है जो कि आप यहाँ पे यूज कर पाओगे blurb को भी control कर पाओगे and नीचे आपको यहाँ पे one UI देखने को मिलता है जो की one UI जो की हमारा settings action वार है वो आपको one UI जैसा देखने को मिलता है जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो तिसको आप disable भी कर सकते हो तो आपको यह option quick settings में मिल कर सकते हैं बटन के अगर हम बात करते हैं यहाँ पर पावर मेन्यू देखने को मिलता है लेकिन यहाँ पर जो है आपको advanced restart option नहीं मिलता हो अलग देखने को मिलता है तो मैं आगे आपको बताऊ हुआ बाकि end call and back device मिल जाता है और नीचे आपको enable on screen नवार देखने को मिल जा मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूं तो यहाँ पर जो है system navigation मिल जाता है और यहाँ पर जो है इसकी sensitivity and pill भी आप जो है hide कर सकतो इसको एंड यहाँ पर त्री बटन नविगेशन के अगर बात करें तो यह भी हमारा बिल्कुल अची दरीके स्काम करें और इसकी layout जो है आप देख सकते हो hardware बटन आपके disable हो जाती है इसके लिए जो है आपको इन जो की navigation बार है यह आपको off करना पड़ेगा तभी hardware बटन आप यूज कर पाओगे बाकि यहाँ पर backlight मिली जाता है आपका जो की बिल्कुल एस्प्रिक्स काम कर रहा है ति यह सारे options आपको मिल जाते हैं यहाँ पर अनिमीशन के बात करें तो सारे अनिमीशन आपको यहाँ पर मिल जाएगा अनिमीशन के option में lock screen के अगर हम बात करें यह यहाँ पर चार्जिंग अनिमीशन चार्जिंग इंफो आपको देखने को मिल जाता है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हों date style clock style यह सारे options आपको मिल जाते हैं fingerprint authentication vibration मिल जाता है जो की रिचेंट यह में मिल जाते हैं notification के अंदर आपको बैटरी चार्जिंग लाइड मिल जाती है और साथ-साथ-साथ-बैटरी मिल जाता है स्मार्ट चार्जिंग ऑप्शन देखने के बाद यहाँ पर 61% बैटरी जो है हमारी बस्ती है तो बैटरी वेकप टू फुल ब् अच्छी आपको मिल जाती नॉर्मली यूज में आपको इससे कई ज्यादा अच्छी मिलेगी बात करते हैं यहाँ पर डिस्प्ले की तो डिस्प्ले के अंदर हमारा जो है डार्क तिंग मिल जाता है तो आप यहां पर यहां पर यूज कर भाओगे सीडूल्स भी लगा सकत यहां पर लॉक्स्क्रीन डिस्प्ले के अंदर आपको यह कुछ सेटेंग मिल जाता है निव नोड़ जाता है और यहां पर यहां पर बिल जाता है जो कि बिल्कुल इस तरीक से वर्किंग है ताप इसका भी यूज कर पाएंगे एंड में जो हमारा जो है सिक्योर्टी दिस यहां पर पैटर्ण साइज है आपको कुछ इस तरीकेस देखने को मिलने वाला बात करते हैं यहां पर फिंगर्प्रिंट के तो फिंगर्प्रिंट हमारा बिलकुल इसे तरीकेसे काम कर रहा बस android 10 में जैसा कि तुरंद लॉक करता तो अन्लोक नहीं होता वन सेकंड डिले बातला उस तरीके से बाकि फिंगर्प्रिंट अच्छी तरीकिता काम करण भी अलका सफ यह कूंड़ा मिलता है बाकिया पे-it screen-lock setting मिल जाती है अंड यहां पर स्वाट typically करते हैं एंड बात करते हैं यह है justementiddle public को मिली जाता है जैसकि आप यहां पर देख सकते हैं and system स्क्रीमस कے अब आकर पो यहाँ भी देखने को मिल जाता है जिसके अंदर जुक्लिक करने के बाद भी जो एपन नहीं होता है फिलाल तभी एक प्रोब्लम यहां पर देखने को मिलने वाला है जैसे कि आप देख से तो वाइट वाला जो कि Google बूट अनिमेशन में मिल जाता है और एक स्कोर जो है 87907 हमें यहां पर एक स्कोर देखने को मिल जाता है पब जी की बात करें तो ग्राफिक आपको अच्छी वाली देखने को मिलती है और पब जी के जो ग्राफिक सेटिंग है वहां भी ग्राफिक आपको सेम ही मिलती है बाकी रॉम्स की तरह ही बैलेंस पर मीडियम एंड स्मूद पर आप हाई फ्रेम रेट तक खेल पाऊगे तो यहां पर जो कि यहां पर आपको पर से इस को देखने को नहीं मिलता है जो यहां पर पब्स आपको रिकबरी में जाके सब्सक्राइब प्लेटर ना है और रोम करके सिंप्ली रिबूट कर लेना है और यहां पर ज्रूर नी क्योंकि अंदर और और यहां पर आपको फ्लेस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी और पड़िष अच्छी मिल जाते हैं इंप्रूमेंट भी काफी स्मूद बीघप भी आपको काफी यहा करता है तिहां पर उसके हिसाब से आपको बैटर वेकप जैसे कि मैं प्ले करता हूं तो वहां पर 61% मुझे मिला है ता डेली लाइफ यूज करने में और भी वेटर जो से मिलेगा ता आपको लगी गया होगा बाकि यहां पर फर्स्ट बिल्ड जो है काफी इस दरीके से और का तो चैनल को ज़रू सब्सक्राइब के लो साथ साथ वेल आइकन को प्रेस करके नोडिफिकेशन वेल को ओल पे कर लें ताकि जब भी मैं के ली वीडियो अप्लोड करूँ आप सबको नोडिफिकेशन मिल जाए तो वाच वीडियों बस इतना ही थैंक्स फो वाचिंग